पुरोना संक्रमण के कारण उत्पन इस्थित की मानी मुक्षमंद्री के इस्तर पर तथा मुक्षचिव के इस्तर पर प्रति दिन समीक्षा की जा रही है तथा जो भी आवश्यक कदम हैं वो उठाये जा रहे हैं जो अभी की इस्तिती है जो हमों के पास रिपोर्ट है अभी तक 409 केसेज पॉजिटिव आये हैं स्वास्ति वभाग की ब्रीफिंग में इसको डिटेल में बताया जाएगा जो हमारे आपदा रहत केंद्र चल रहे हैं विभिन शहरों में जो दिहारी मजदूर हैं ठेला वेंडर हैं रिक्षा चालक हैं या अन्य जरूरत मंद वेखती हैं इनकी सुविधा के लिए ऐसे केंद्रों की संख्या 203 है और इनमें 72,014 इनका लाब उठा रहे हैं जो पंचायत में क्वारंटाइन केंप्स हैं स्कूलों में बने हैं उनकी संख्या 1413 आज की तिथि में है और इनमें 13,300 लोग आवासित हैं जिनको वहां गडवत्ता पून भोजन आवासन तथा चिक्षकी ये जांच की सुविधा उपलब्द कराई जा रही है जो बिहार के बाहर लोग फसे हूँ हैं जिनसे कॉल्स और मैसेज़ेस हम लोगों को आ रहे हैं जाये वह बिहार भोवन में हो या आपदा प्रवंदन विभाग के नियंत्रण कक्ष में हो या मुक्यमंत्री सचवाले में हो इनकी कुल संख्या आज बढ़कर 1,26,000 हो गई है जैनि 1,26,000 लोगों से हमें कॉल्स या मैसेज़ेस आए हैं और इन सभी को अटेंड किया जा रहा है इनसे फीड़बैक लिया जा रहा है वापस फोन करके चता समंदित जो राज्य सरकारे हैं और वहां का जो जिला प्रशाशन है उससे भी लगातार बात करके इनकी जो समस्याएं हैं उनको दूर कराने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है इन जो कॉल्स आई हैं इनमें से जो सम्मिलित लोग हैं कुल 15,17,000 यह गृप्स में लोग हैं जहां से यह लोग कॉल करते हैं और जो भी बिहार के बाहर जरूरतमंद लोग हैं फसे हुए हैं लॉकडाउन के कारण उनकी साहता के लिए जो मुक्यमंत्री विशेश साहता मे एक हजार रूपे प्रतिव्यक्ति की राशी दी जा रही है सभी को इसके अंतरगत जो रजिस्ट्रेशन की संख्या है वो आज बढ़कर 28,29,000 हो गई हैं और इनमें से लगबग 26,00,000 से कुछ अधिक की जाँच समलोग कर चुके हैं और 17,79,000 के खाते में यह राशी ट्रा प्रिया है उसके पश्चात एक दो दिन में उनके खाते में पहुँच जाएगे जो बिहार फांडेशन के माध्यम से जो हम लोग राहत केंदरों के माध्यम से ज़रूरतमन लोगों को राहत पहुचाने का काम किया जा रहा है वो करीब 9 राज्यों में 55 कैम्प हमारे चल र जार हो गई है एक दो क्वेशन पूछे गए थे जो एक तो सीमा पर जाच की क्या विवस्ता है तो वो संजय आपदा पुमंदन विवाग में है हम लोगों के साथ वो बता देंगे बाद में और एक दिन और भी एक क्वेशन आया था कि जो हमारे बाहर मजदूर है उनकी सं संख्या क्या है मैंने उस दिन भी सबस्ट किया था कि कोई क्लियर कट फीगर हम लोगों के पास नहीं है लेकिन जो मुख्यमंत्री विशेश सहता के अंतरगत आवेदन आ रहे हैं इससे हम लोगों को इंडिकेशन मिलता है कि संख्या लगबक क्या होगी जैसा आज भी मैंन कि 28,39,000 रेजिस्ट्रेशन इनके अंतरगत हो चुके हैं इसका मतलब है इससे बुसंख्या है